असलाम आलेकों वीवर्ज गैसे हैं आप सब ? आज हम मजे के दो थऱ की रस्पी बनाएंगे जो की मटन चॉप्स सुका है मटन चॉप्स का सालन है हमारे करना तक साईडिये बनाते हैं बहुती मजे के बनते हैं बहुती कम इंग्रीडियेंट से और बहुती जाइकरदार ये रिस्पी बनने वाली है तो वीडियो को भी ना स्किप किए पूरे एंड तक जरूर देखिए तो चलिए मतन चॉप्स बनाना शुरू करेंगे मैंने यहाँ पे 750 ग्राम मतन चॉप्स लिया है इसे धो के पानी पुरा निथार के लिया है यहाँ पे एक कुकर लिया है उसके अंदर 30 ml जितना तेल डाला है उसके अंदर यह मतन चॉप्स डालूँगी पौन किलो मतन चॉप्स हैं बड़े-बड़े पिसस वाले लिये हैं चर्बी, हडडी, सब कुछ है अब इसके दर नमक ढाल दूँग नमक आप अपने ऴिरे नमक चमच नमक ढाला ऐ एक टेबल स्पून भर के duck की मिर्ची डाली और यह भी आप अपने विरे आपने विरे नमक भर के हिसाब की लिए और इसे 5-10 मिनिट के लिए मीडियम फ्लेम पे फ्राइ कर लूँगी थोड़ा सा भूनना चाहिए चॉप्स को तभी अच्छे से बनेंगे दिखिए अच्छे से बून लिये हैं मैंने 5 मिनिट तक मीडियम फ्लेम पे अब इसके अंदर 150 ml जितना पाने डालके सुकर का रकन ब पिसके लाओंगी यह पर गयास पर कडाई रखिए इसके अंदर 2 टेबल स्पून तेल दाली हूं मेरा एक स्पून 2 टेबल स्पून का है तो तेल का हलका सा गरम कर लूँगी तेल गरम हो चुका है इसके अंदर एपीसी भी प्यास डालूँगी और इसे फ्राइ कर लीजिए तिक्यां पर यहां पर प्यास को फ्राइ कर लिया है प्यास तेल छोड़ रही है अब इसके अंदर डेसीकेट़ इड़न दाल दोंगी नालेल का बुरादा यहां पर दो टेबल स्पून डाल रही ही हूं मैं इसे भी हलका सा फ्राइर कर लूँगी अप इसके तो में लिरे फ्राइन की सबारे यूप करेंग अइवाराई से इसे इसे फ्राइवारा है अब इसके अंदर टमाटर दूँ गधिनी वो वाले देखके लीजिए जितने चॉप्स चाये उतने डाल के इसके अंदर थोड़ा साइसकी ही क्रेवी डालके जब तकी पूरा सुखाना हो चुका है बटन चॉप्स बटनक्प्सकी ग्रेवी बना लेंगे मैं η यह पर मिक्सी का जार लिया है , इसके अंदरЕ타bell ऑने जितना कोटिंभी ढाली है दो टेपल स्पून जितना नार्यों डाला है एक टी स्पून लगबगada देड़िट इतना अध्रक लसं का पेस्ट डालां है और दो मीडियum साइस के ट würवार को लिया है इसे मिक्सी के जा कर दोंगी से फ्राइअ करें सब्सक्राइए के Цबी दो क्याते एक मिर्षी कें सब्सक्राइए सप्राइब जाएए नवी प्राइए एक टेल स्पून गौण मिर्ष्ट 136 छोड़ा है इसे पका लूँगी कि अच्छे से पक रहा है साइड में तेल आ रहा है तो अब इसमें चॉप्स डालूँगी और बच्ची फीर सारी ग्रेवी और हाफ टी स्पून जितना गरम मसाला है चॉप्स बड़े-बड़े हैं इसलिए थोड़े ही लग रहे हैं ये ये कितनी सारे उ साथ चिपाती के साथ खा सकते हैं या फिर ऐसे ही खाईए बहुत ही मज़े के लगते हैं ये मटन चॉप्स और मटन सुक आपको कैसा लगा मज़े जरूर कमेंट करके बताईए और इस रेस्पी को आपकी फैमिली फ्रेंस के साथ जरूर शेयर करिए तो वह भी लोग इस त थैंक यू